कोकाटे कालोनी में संचालित बाल सिक्षर निकेतन इसकूल में आई दिन होते रहते हैं जगडे ऐसा कहना है हमारे एक जागरुक दर्शक का जिनका नाम है पंडित लखन शास्त्री उन्होंने हमें पताए कि आज सुबह जब एक स्कूली छात्रा परिक्षा देने के लिए कोकाटे कालोनी सित्रित बाल सिक्षर निकेतन पहुंची थी तो वहाँ सुबह तकरीबन आट बजे दो लड़के मोटर साइकल पर आये और उस बालिका को मारने लगे बालिका की पिटाई होते देख वहाँ पर कुछ लोग और एकटा होगा जिन्होंने बीच बचाव भी किया इसके बाद एक युवक तो वहाँ से भागने में सफल हुआ जबकि दूसरे युवक को वहाँ मौझूद लोगों ने पकड़ कर पुलिस के हवाले कर दिया निरवाय की टीम ने जब इस मामले की जांच की तो पता चला कि दोनों व्यक्ति शराब के नसी में थे हाला कि एक व्यक्ति को पकड़े जाने के बाद दूसरे को पकड़ना आसान होगा ऐसा पुलिस मानती है और दूसरे की तलाश भी शुरू कर दी है लेकिन अभी तक इस मामले में लड़की के पक्षिस से कोई भी शिकायत पुलिस में दर्ज नहीं कराई गई है ऐसे ही बातों के चलते इन अपरादियों के होश्ले बुलंद होते हैं कि लड़की के परिजन, लोकलाज एवं शर्म के चलते इन लोगों के कोई भी शिकायत दर्ज नहीं कराते जिन से इनके होश्ले और भी बढ़ जाते हैं यही कारण है कि आए दिन महिलाओं एवं बच्चियों को लेकर गटनाय गटित होती रहती हैं। हाला कि गुनाव में मुस्तेद निर्बया की टिम हमेशा इस तरह के होने वाली अपरादों को खत्म करने के लिए अपने गस्त लगाती रहती है। अब देखने लायक होगा कि इस मामले में पुलिस क्या करवाई करती है।